हेलो फैमिली, आप सबका एक बार फिर से स्वागत है आपके अपने चैनल Munna kitchen में। आज हम आपके लेके आए Ukdiche Modak बनाने की बहुत ही मज़ेदार रेसिपी। वीडियो को एंड तक ज़रूर देखें। वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर कमेंट करना ना भूलें। इसके साथ ही अगर आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो कृपया करके तुरंत चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें। तो आइए Ukdiche Modak बनाना शुरू करते हैं। सबसे पहले हम एक कढ़ाई में चार बड़े चम्मच देसी घी को गर्म होने के लिए रख देंगे। घी गर्म होते ही इसमें हम एक नारियल को ग्रेटर की सहायता से अच्छी तरह से ग्रेट करके ऐड कर देंगे। अगर आपके पास ग्रेटर नहीं है तो आप इसे मिक्सी में पीस के भी ऐड कर सकते हैं। ऐड करने के बाद अब हम गैस की आंच स्लो कर देंगे और इसे लगभग चार से पाँच मिनट तक अच्छी तरह से भून लेंगे। इसे आप कंटिन्यू इस प्रकार से चलाते रहे। पाँच मिनट अच्छी तरह से चलाने के बाद अब हम इसमें एक कटोरी गुड़ को बारीक कट करके ऐड कर देंगे और इसे अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। गैस की आंच आप स्लो ही रहने दीजिए और इसे हम कंटिन्यू कुछ इस प्रकार से चलाते रहेंगे। हमने जो नारियल पीस के लिया था वो दो कटोरी था, इसके लिए हमने इसमें एक कटोरी गुड़ को ऐड कर दिया है। पाँच मिनट भुनने के बाद अब हम इसमें थोड़ा सा इलायची पाउडर ऐड कर देंगे। इलायची पाउडर ऐड करने के बाद अब हम इसे अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे और पाँच से छः मिनट तक अच्छे से भून लेंगे। पाँच मिनट भुनने के बाद आप देख सकते हैं आपका स्टफिंग एकदम अच्छी तरह से सूख चुका है। इसका मतलब ये है कि आपकी स्टफिंग बनके एकदम अच्छी तरह से तैयार हो चुकी है। आप इसे एक बाउल में निकाल लीजिए। तो आइए अब हम डो की तैयारी शुरू करते हैं। डो बनाने के लिए हम तीन कटोरी चावल के आटे को लेंगे। ये लगभग आधा किलो है। इसी के साथ अब हम एक टोप में तीन कटोरी पानी को गर्म होने के लिए रख देंगे। जिस कटोरी से हमने चावल का आटा लिया था उसी कटोरी से हम पानी भी माप के ऐड कर देंगे। आप जितने कटोरी चावल का आटा लेंगे आपको उतना कटोरी पानी को गर्म करना पड़ेगा। थोड़ा सा नमक ऐड कर देंगे और साथ में थोड़ा सा ऑयल को, और इसे एक बार मिक्स कर ले। पानी गर्म हो चुका है। अब हम इसमें चावल के आटे को ऐड कर देंगे। इसी के साथ अब आप गैस की आंच स्लो कर दीजिए और इसे कुछ इस प्रकार से चला लीजिए। अब आप इसे लगभग पाँच मिनट तक अच्छे से चला लीजिए ताकि आपका डो अच्छी तरह से बन जाए।
पाँच मिनट के बाद अब आप गैस की आंच बंद कर लीजिए और हल्का ठंडा होने के बाद आप इसे एक थाली में निकाल लीजिए और इसे आप हल्के गर्म में ही अच्छी तरह से डो तैयार कर लीजिए कुछ इस प्रकार से। जैसे आप रोटी के लिए डो तैयार करते हैं या पूड़ी के लिए डो तैयार करते हैं, इसी प्रकार से हम मोदक बनाने के लिए भी चावल के आटे का डो तैयार कर लेंगे। लगभग 10 मिनट के बाद आप देख सकते हैं डो बन के एकदम अच्छी तरह से तैयार हो चुका है। अब हम इसके छोटे छोटे पेड़े तैयार कर लेंगे कुछ इस प्रकार से। अब हम एक मोदक मेकर ले लेंगे और उसके तीनों साइड में अच्छी तरह से ऑयल लगा लेंगे। ऑयल लगाने के बाद अब हम इसमें एक चावल के पेड़े को ऐड कर लेंगे और इसे उंगली की सहायता से अच्छी तरह से प्रेस कर लेंगे चारों साइड। अब हम इसमें स्टफिंग को ऐड कर देंगे और थोड़ा सा चावल का आटा लेके हल्का सा प्रेस करके इसे अच्छी तरह से पैक कर देंगे कुछ इस प्रकार से। इसे आप हल्के हाथों से प्रेस करते रहे। मोदक के साइड में जो एक्स्ट्रा पार्ट्स है उसे हम निकाल लेंगे और इसे हल्के हाथों से खोल लेंगे। तो आप देख सकते हैं हमारा एक मोदक बनके एकदम अच्छी तरह से तैयार हो चुका है स्टीम करने के लिए। इसी प्रकार से हम सारे मोदक को बना लेंगे। थोड़ी देर के बाद आप देख सकते हैं हमने सारे मोदक में स्टफिंग को ऐड कर लिया है। अब हम एक इडली मेकर ले लेंगे और उसमें थोड़ा सा पानी ऐड कर देंगे और इसके ऊपर आप इस प्रकार की चलनी को ऐड कर सकते हैं। अब हम इसमें एक एक करके सारे मोदक को ऐड कर देंगे। सारे मोदक को ऐड करने के बाद अब हम इसे ढककर 15 मिनट के लिए पकने देंगे। 15 मिनट के बाद आप देख सकते हैं हमारा मोदक स्टीम करके एकदम अच्छी तरह से तैयार हो चुका है। अब हम इसे एक प्लेट में निकाल लेंगे। इसी के साथ आप देख सकते हैं Ukdiche Modak बन के एकदम अच्छी तरह से तैयार हो चुका है। अगर आपको आज की वीडियो हमारी पसंद आ रहेगी तो लाइक, शेयर, कमेंट करना ना भूले। इसके साथ ही आपसे एक विनती भी करूंगी, आप भी अपने घर पर एक बार ज़रूर ट्राई कीजिए और हमें कमेंट बॉक्स में लिखकर बताना ना भूलें आपको Ukdiche Modak की रेसिपी कैसी लगी। धन्यवाद।